शुप्रियो शिकार्ति बिंदू एसेंशियाल स्टाडियेर पक्ष थेके तुमादेर के जानाई शागतम आजके आमादेर वीडियो टापिक होसे अश्टम्स रेनीर इंग्राज जी बहेर उनिट 2.2.3 दाखा बाला होसे इमाजाइन यू और इन देट क्लास उपरे आमराजे पैसेश्टा पुरिसलाम बाला होसे मुने करो तुम्ही एई क्लास से आशो एबंग आफ्टर रिटार्निंग होम क्लास शेशे बाड़ी फिरे माने बाड़ी फिरार पर यू वील शेर वीट यूर पेरेंट्स वाट हैपेंड इन दा क्लास एखन बाड़ी फिरार पर तुमी तुमार माबाबा शाथे शेर कोड़ते सास्षो क्लास से जेटा घोटे सिलो शेटा नाव एखन डिस्कास दा फॉलेंग कोईश्चेन्स तु डिसाइड अन हाउ इउ वील डू देट एखन इज एखने पास्टा पोस्टनो रेर से एई पास्टा पोस्टनो निये आलोसना कोड़ते बाला हस्ये एबों तुमा के शिद्धान्त नितहाबे एई पास्टा पोस्टने रूत्तर तुमी किभावे कोरबे तो एखन एई भीडियोते इंशालला आमी तमादेर के एपास्टा पोस्टनेर उत्तर बोजिय दिवो आशा कोडसे वीडियो ता तमादेर उपकारे आज इबी एबंग वीडियो टी शुरुकारार पूर्वे तमादेर कासे अनुरत थाकबे तमादेर जोदी आमारे वीडियो टी भालो लागे प्लीज सब्सक्राइब माई चानेल और इस्टे कानेक्टेड एपोस्णोगुलार उत्तर आमी अल्रेटी एकाने लिखे रिखे सी देखो देखो ये नमबर पोस्णेबला होस्षे Will you say everything to your parents that happened in the class? माने ओई क्लासे जेटा घोटे शिलो तार सब किसुई की तमार माभाबा के तुमी बोलते साओ और अथबा You will tell them the important message अथबा तुमी की सुधु तादेर के important माने गुरुत्त पूर्णो काथा गुलाई बोलते साओ माने क्लासे जा घोटे सीलो सबी बोलते साओ नाकी important काथा गुला बोलते साओ ताहले एई पोस्णे रुद्तोरे आमारा की बोलते पारे? दाखवा में एखाने लिखेर हेगे से I would not say everything to my parents that happened in the class अने ओई क्लासे जेटा घोटे सीलो तार सब ताई बोलते साओ ना but only the important messages अने शुदु गुरुत्त पूर्णो मासेज गुलाई बोलते साओ एरफा द्याखव बी नमबर पोस्णो बला होसे Will you tell all the messages one after another? बला होसे तुमिकी तादेर के सब message गुला एक्टार पर एक्टा बोलवे नाकी शाजिये, एरेंस माने शाजिये, शाजिये गुसिये शुदुमात्रो important message गुला बोलवे मने जे गुला गुरुत्त पुर्णो शे गुला रोपर भित्ती करे शाजिये बोलवे नाकी सब गुला एक्टार पर एक्टा बोलवे ताहले एई पोस्णे रुत्तोरे आमरा की बोलवो? आमरा बोलवो I would arrange the messages based on their importance Rather than telling them one after another मने एक्टार पर एक्टा ना बोले शुदुमात्रो important कथा गुला बोलवो शेटाबा शाजिये मने शुन्दर कुरे बोलवो देखे एक्टा उदाहर नामी दिये सी For example, I would tell them that the education minister visited our school and our class that she asked us some questions and praised us एक्टा ने जेटा बोला हसे उदाहरान शुरुप I would tell them आमी तादेर के बोलवो और थाथ आमर महाबाबा के बोलवो that they, the education minister visited our school and our class शिखा मुंत्री मिनिस्टार मने मुंत्री और education मने शिखा शिखा मुंत्री आमादेर इस्कोल दर्शन कुरे शिलो एबंग आमादेर क्लासो मने आमादेर क्लासेव एशे शिलेन That she asked us some questions and praised us एबंग तिनी आमादेर किसो पोष्णो कुरे शिलेन आमराज यहुतो उत्तोर करते पेरेसलाम एबंग एबंग आमादेर के प्रेजड मने प्रोष्णो कुरे शिलेन एबंग आमरा शाजिय सुन्दर करे बलते पारी तुमारा जोदी साव शुदु एटुको लिखते पारो एटुको लिखले आन्सार्टा हुए जाई एर पारे दाखो सी नंबर पूस्टने Will you share the information to your parents in your own words or use the quotation from the given text बला होसे Will you share the information to your parents in your own words माने एई जे information जेत अथो गुला तुमी दिबे तमार इसकुलेर एई गुला की तमार निजेर अन माने निजेर words माने शाब्दो माने निजेर मतो करे बलबे निजेर शाब्दो दिए बलबे और अथबा use the quotation quotation माने क्यो कनो कथा बले से होबहु शेटा तुले धरा ताहले तुमी की इस जे तमार जे given text माने उपरे जे text आमरा पुले सिलाम और टेक्स थेके होबहु कनो कथा बलबे नाकी तमार निजेर शाब्दो दिए तमार माबबा साथे तुमी एटा शेयर करवे ताहले एई पोस्नेर उत्तरे आमरा की बलबो आमरा बलबो I would share the information to my parents in my own words आमी आमार माबबा साथे आमार निजेर मोतो कुरे शेयर करवो माने आमार निजेर शाब्दो दिए आमार माबबा साथे इत तथो बलो शेयर करवो rather than using the quotation from the text आमी एटेक्स थेके कोनो कोटेशन एके बारे हुबो हुँ ना तुले धोरे निजेर मोतो करे बलबो I would also try to use simple and clear language that my parents can understand easily एशाड़ाव आमी मुलो तो सेश्टा कुर्बो व्याबहर कोटते एके बारे सहोज एवों खोबी परिश्कार भासाई बोलते जेनो my parents can understand easily आमार माबाबा खोब सहोज़ाई बुस्ते पारे ताहले एटा तुमरा लिखते पारो एर पारे दाखो डी नम्बर पूस्ने बला होस्षे Why do you narrate them in that way? माने एजे तुमी खोब एजिली बोलबे माने एजे तुमी एटा नेरेट माने बन्डो ना कोरबे एभाबे अर्थात खोब एजिली किन्तु एटा क्यानो कोरबे Why माने क्यानो क्यानो तुमी एटो सहोज़े बा एभाबे बन्डो ना कोरबे ता अले एई पोस्ने रुट्तोरे आमरा की बोलते पारी? आमरा बोलबो, I would narrate them in that way because I think it would make my parents more interested and curious about my experience. आमी एटा बोलबो एभावे because कारण, I think, आमी ओने करी, it would make my parents more interested, एटा आमार माबबा के आरोबेशी मजादार बा आग्रोही करे तूलबे and curious about my experience. एबंग आमार अभिग्गता संपर के को तो हली कुरे तूलते पारबे? एई जन्ना आमी एभावे बन्नो ना कुर्भू. एर पारे दाखो, इनामबार पोस्ने बला हस्षे, Do you think the two different ways of narrating a conversation are both necessary? माने इजे दूइटा उपाई, माने दूइटा भिण्नो उपाई रहे से एटा नारेटिंग, माने बन्नो ना कुरार, एक्टा हस्षे, तुमी तुमान निजेर मोतो करे आराक्टा कोटे शन, माने वह खाने जेटा हुए शिलो, तादेर कथा टाई, सु Do you think, तुमी की मोने करो, the two different ways of narrating, बन्नो ना करार, एक जे दूइटा उपाई, आ कानबार सेशन, एक्टा कथफो कजन एर मोध्धे, आर बोध नेसेशारी, एक दूइटा है प्रियोजन, बादरकार, एटा के तुमी मोने करो, give reasons for your answer, जोदी मोने करो, ताखन तुमार उत् तोरे आमरा की बोलबो, I think that two different ways of narrating, आ कनबार सेशन, आर बोध नेसेशारी, आमि मोने करी, इदुइटा उपाई, बन्नो ना करार खेत्रे, मने कनेक्टा कनबार सेशन, इदुइटा उपाई दरकार, depending on the purpose and audience, एबंग एटाम लो तोर डिपेंडिंग, निर्भर करे, एटा उद्देश्य एबंग audience मने दर्शक बा स्रोता, स्रोता देर एबंग उद्देश्य रोपरेटा निर्भर करे, For example, दकायक्टा उदाहरन देश्य, if I had to write a report or an essay about the visit of the education minister, I would use the quotation from the text and cite the source properly. Cite मने उद्रित बा उदाहरन देवा, और तत एखाने बला हुष्य, for example, उदाहरन शरुप, If I had to write a report or an essay about the visit of the education minister, माने एजे शिख्धा मंत्री आमादे रिश्कूले एशे सिलेन, एटार अपरे जोद्याम्याक्टा report अथबा एशे माने प्रवांधो लिखी, I would use the quotation, ताखन आमे की कर्भो, विखान कार quotation ब्याभ़र कर्भो, from the text, we text थेके, and cite एबंग उदाहरन दिभो, the source properly, माने एखन कार एक बारे शठीक जेटा शेटा आमें बोल्बो, एबंग एटा करा कारण, this word show that I have done my research, and that I respect the original author. झाल